मुंबई के निकट वज्रेश्वरी में भगवान नरसिंह की sadhana होने जा रही है, जिसमें भगवान के दस स्वरूपों का अनुष्ठान किया जाएगा। भगवान नरसिंह के दस स्वरूपों की sadhana मनुष्य के सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करता है। इनकी कृपा से मनुष्य तेजी से तरक्की करता है, शत्रु पर विजय प्राप्त करता है। हर तरह की नकारात्मक ऊर्जा, जलन, विघ्न संतोषियों से आपकी रक्षा होती है। भगवान नरसिंह चारों दिशाओं से शत्रु व तंत्र बाधाओं से आपकी सुरक्षा करते हैं। इसमें आपके सभी प्रकार के भय दूर हो जाते हैं। इसकी वजह से सभी तरह की आर्थिक अड़चने दूर होकर धन वृद्धि के स्रोत बढ़ने शुरू हो जाते हैं। नौकरी, व्यापार, दुकान धंधे में तरक्की के साथ विवाद, क्लेश नष्ट होकर पारिवारिक शांति मिलनी शुरू हो जाती है। इसमें भाग लेने के दो तरीके हैं। एक तो शिविर में आकर आप sadhana में भाग ले सकते हैं, दूसरा आप ऑनलाइन भी भाग ले सकते हैं। अगर आप भाग लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां पर फॉर्म भरकर आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। मुंबई के निकट माता बगलामुखी का भव्य मंदिर का निर्माण होने जा रहा है। इसमें आपके सहयोग की आवश्यकता है। इसमें आप किसी भी तरीके से सहयोग कर सकते हैं और इनकम टैक्स की आयकर धारा एटीजे के अंतर्गत छूट का लाभ ले सकते हैं। अगर आप सहयोग करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार, दिव्य योग आश्रम की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे मिर्ची के ऊपर, मिर्ची प्रयोग की चर्चा करेंगे। जाहिर है कि किचन का एक आधार है मिर्ची। सब्जियां इसके बिना स्वादिष्ट नहीं बनती। इसके आयुर्वेदिक गुण भी माने जाते हैं, लेकिन स्पिरिचुअल क्षेत्र में भी इसका उपयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। मिर्ची के अंदर जो गुण हैं वो उसका तीखापन होता है, और जो तीखापन होता है वो नकारात्मक ऊर्जा को दूर रखता है। लेकिन उसकी अपनी एक पद्धति होती है उस चीज़ को निकालने के लिए, उस चीज़ को दूर करने के लिए अपनी एक पद्धति होती है। अगर आप अपने जीवन में अलग-अलग समस्याओं से ग्रसित हैं और आपने महसूस किया होगा कि जब आपके ऊपर कोई एक समस्या आती है तो उसके तुरंत बाद दूसरी तरफ से, तीसरी तरफ से, चौथी तरफ से समस्या आना शुरू हो जाता है पूरी तरीके से, यानी चारों दिशाओं से समस्या का आना शुरू हो जाता है। आप तेजी से परेशान हो जाते हो।
तो ये चीजें जो होती हैं, नकारात्मक ऊर्जा जब बहुत तेजी से आती है तो उसे कम करना, उसे निकालना, उसे नष्ट करना बहुत जरूरी माना जाता है। तो हमारे जो पूर्वज हैं, आपके जो पूर्वज हैं, वो पहले से ही इस तरह के प्रयोग को जानते थे और उस प्रयोग के आधार पर वो अपने आप को ठीक करते थे। ये एक ऐसा प्रयोग है जो आपके सामान्य जिंदगी जो है, यानी आपके जीवन को पटरी में लाने के लिए, आपके विघ्न वाले जीवन को संतुलित बनाने के लिए, सामान्य जीवन में लाने के लिए ये प्रयोग किया जाता है। तो अगर आप चारों दिशाओं से परेशान हो, घर में क्लेश हैं, अशांति है, भाई भाई में विवाद चल रहा है, बहन भाई में विवाद चल रहा है, माता पिता में विवाद चल रहा है, सब परिवार के जो सदस्य हैं एक दूसरे पर किसी न किसी किस्म का विवाद में फंसे हुए हैं, तो आपको ये प्रयोग करना चाहिए। क्योंकि ये प्रयोग जो होता है हर तरह के मानसिक क्लेश, शारीरिक क्लेश या आध्यात्मिक क्लेश। आध्यात्मिक क्लेश का मतलब है हर तरह की नकारात्मक ऊर्जा। कभी-कभी आपका परिवार बहुत अच्छा रहता है, खुश रहता है, लेकिन पता नहीं ऐसा क्या होता है कि एक नकारात्मक ऊर्जा अगर आपके घर में प्रवेश कर जाए तो पूरे घर में जैसे कि महायुद्ध हो जा होना शुरू हो जाता है, इस तरह की परिस्थिति शुरू हो जाती है। तो ये प्रयोग खास माना जाता है, इसके लिए करेंगे। ढीले ढाले वस्त्र पहनकर शांत कमरे में बैठ जाएं, जमीन पर नहीं बैठ सकते तो किसी कुर्सी पर या सोफे पर शांत होकर बैठ जाएं, बिस्तर में ना बैठें, कल ये ध्यान रखें। अपने सामने तीन मिर्ची रखें, लाल मिर्ची तीन होनी चाहिए, तीन लाल मिर्ची अपने सामने रखें और उसके सामने सेम Sukari mudra लगाएं और ये Sukari mudra लगाकर आगे चक्र पर ध्यान दें। दस बार आप प्राणायाम करें, यानी ऐसे जितनी देर हो सके रोक के रखें, फिर धीरे से छोड़ें, फिर जोर से खींचें। इस तरीके से दस बार आप प्राणायाम करें। दस बार प्राणायाम करने के बाद यही मुद्रा लगाकर खास प्रकार का बीज मंत्र क्ष्रौं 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 क्ष्रौं, बस ये बीज मंत्र का जाप करना है, यानी क्ष्रौं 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 क्ष्रौं, ये नरसिंह बीज मंत्र माना जाता है। यानी कितनी भी प्रकार की, कैसी भी प्रकार की तामसिक अवस्था हो, तामसिक परिस्थिति हो, किस, किसी भी प्रकार का विघ्न हो, किसी भी प्रकार की अड़चन हो, तो नरसिंह बीज मंत्र का उपयोग किया जाता है। तो जैसे मैंने बताया कि तीन मिर्च को सामने रखें, लाल मिर्च होनी चाहिए, सूखी लाल मिर्च अपने सामने रखें, ये मुद्रा लगा के दस बार प्राणायाम करें और उसके बाद यही मुद्रा लगाकर आपको करीब करीब दस मिनट तक क्ष्रौं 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 बीज मंत्र का जाप करना है। पैंतीस साल के ऊपर है आपकी उम्र तो दस मिनट, पैंतीस साल के नीचे है तो पंद्रह बीस मिनट तक मंत्र का जाप कर सकते हैं। इसके बाद किसी को फल या भोजन दान कर दें। अगर आप उस दिन दान नहीं कर सकते हैं तो आप संकल्प कर लें कि मैं कल फल या भोजन को दान कर दूंगा। ये करने के बाद जो मिर्ची है उसको किसी लकड़ी यानी अगरबत्ती की जो लकड़ी होती है वो ले लें, या कोई कांडी, कोई लकड़ी ऐसी पतली लकड़ी ले लें, उसको आर पार करके छेद कर दें और इसको अपने घर के दक्षिण दिशा में, आपका जो घर है दक्षिण दिशा में कहीं भी उसको खोज दें कोने में, बस, और आपको अलग से कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। धीरे धीरे आपको महसूस होगा कि वापस से आपके जीवन में हंसी खुशी लौट आई है, सुख शांति लौट आई है, ऐसा आप महसूस करेंगे। लेकिन ये प्रयोग बहुत आसान है। किसी भी एकादशी को, किसी भी अमावस्या को, किसी भी शनिवार को ये प्रयोग सूर्यास्त के बाद किया जाता है। एक ही दिन का प्रयोग है। ये प्रयोग बहुत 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 लाभ होता है ये प्रयोग करने से। बस पूरी श्रद्धा से इसका प्रयोग करें, अपने जीवन में लाभ लें। लाभ मिलता है तो किसी दूसरे की बिना स्वार्थ के मदद करें। धन्यवाद। अमावस्या के दिन मुंबई के निकट वज्रेश्वरी में विशेष पूजन शिविर का आयोजन किया जा रहा है। जिन लोगों की कुंडली में पित्त दोष, मांगलिक दोष, चांडाल दोष, श्रापित दोष, शनि साढ़े साती, ग्रहण दोष, विष दोष हो, उन्हें ये पूजन में तो अवश्य भाग लेना चाहिए। आप इस शिविर में प्रत्यक्ष रूप में आकर या ऑनलाइन भी भाग ले सकते हैं। इसके लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां पर फॉर्म भरकर आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं।